बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Automatic रिपोर्ट मल्टीपल शीट से अगर हमें फाइंड करना हो top ten record with sale person name के साथ और रिटर्न शीट नेम भी हमें चाहिए master sheet में, तो ये advance Excel का software कैसे बनेगा ये आज की इस वीडियो में सीखने को मिलेगा। फर्स्ट जो देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और एंड में अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को ओपन करेंगे, यहाँ पे एग्जाम्पल पहले देखने और फिर इसको किस तरह से हमें अप्लाई करना है ये मैं समझाऊंगा। फार्मूला advance Excel के फार्मूले, ठीक है जी, लेवल advance है। अब ये हमारी लॉग शीट है, लॉग शीट में हमने टॉप टेन रखा हुआ है। यहाँ पे टॉप टेन के हिसाब से जो sale पर्सन है अलग अलग शीट्स के उनके नाम हमने निकाले हैं, उनकी जो सेल रिकॉर्ड एंट्रीज हैं उस शीट की वो हमने निकाली है मल्टीपल शीट से। फिर उसके बाद उन शीट्स के रिटर्न नाम भी हमने निकाले हुए हैं कि कौन सी शीट्स से कौन सा डेटा कलेक्ट होकर आ रहा है। कोई वीबीए इसमें यूज़ नहीं, बस ओनली फार्मूले यूज़ हुए हैं, ठीक है जी। तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए, सीखने के लिए Shahab Islam यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा अगर और इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो advance Excel फार्मूलों की देखना और सीखना चाहते हैं तो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। अब शीट हमारे पास अलग अलग है, इसमें हमारे पास सेल्स है, कैटेगरी, प्रोडक्ट्स और रिकॉर्ड है सेल्स के। शीट वन है, शीट टू। अब ये year wise, month wise, depart wise, team wise, group wise, कोई से भी रिकॉर्ड्स के डेटा हो सकते हैं अलग अलग शीट्स के, ठीक है जी। इस तरह से हमारी शीट टू है, इसी तरह से शीट थ्री है, शीट फोर है, शीट फाइव है, शीट सिक्स है, शीट सेवन। अब जितने भी आपके पास मल्टीपल शीट्स हैं उसमें से आपसे कहा जा रहा है जो मैक्सिमम टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट की हाईएस्ट परफॉर्मेंस सेल है वो नाम हमें यहाँ पे निकाले, उनकी सेल्स निकाले और उनकी शीट्स रिटर्न के नाम भी बताएंगे कौन कौन सी शीट्स है। तो ये किस तरह से होगा, अब ये सबसे पहले हम यहाँ पर इसको ज़ीरो कर लेते हैं। ज़ीरो के बाद यहाँ से तो सिंपल हमने वन लिख के फिल करा हुआ है, टेन तक हमें यहाँ तक टॉप टेन चाहिए वैल्यू, और इसको मैंने यहाँ से फिल सीरीज कर दिया तो ये सीरियल आ गई हमारे पास। अब पर्सन नेम से पहले और सेल्स निकालेंगे हम और फिर उसके बाद शीट नेम। तो सभी फॉर्मूले नेवर बिफोर सीन इस वीडियो से पहले आपने नहीं देखे होंगे कहीं भी, तो वीडियो में फिर कह रहा हूँ रिक्वेस्ट कि लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है जी। यहाँ पर अब हम यहाँ से अगर अलग अलग शीट्स में हमारे पास डाटा होगा तो हम उसको सबसे पहले यूनिक चाहिए हमें रिकॉर्ड, ताकि कोई डुप्लीकेट रिपीट नहीं हो, तो मैं यहाँ पे यूनिक function लगा रहा हूँ। और मल्टीपल शीट्स का डेटा मर्ज करने के लिए हम वी स्टैक का function यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा वी स्टैक। ये मैं अलग से पहले समझा रहा हूँ, फिर इसको फॉर्मूले को हम इधर डेटाबेस में ऐड करेंगे। तो वी स्टैक क्या आएगा, एरे वन क्या है आपका, तो यहाँ पर हमारे पास शीट वन एरे वन है और इसमें से हम ऑल शीट सिलेक्ट कर लेंगे। कॉलम कौन सा आएगा, सेल्स का, सेल्स कॉलम चाहिए हमें, ठीक है जी। अब हमारे पास क्योंकि already sheet two, sheet three, sheet four, sheet five, sheet six, sheet seven है, तो हमें अलग अलग जाकर सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। कंबाइंड डेटा करने के लिए वी स्टैक सेवन शीट्स का डेटा है तो इसका जो सेंटेंस है यहाँ पे ले आते हैं, ये एरे वन होगी फर्स्ट शीट की जो सिलेक्शन हमने बनाई है, और इसको एफ फोर करेंगे, dollar sign eight. Array two के अंदर हम इसी शीट को कॉपी कर लेते हैं, ये क्योंकि शीट वन है तो सेम कॉलम डी है हर शीट का हमारे पास। शीट टू पे भी डी कॉलम में सेल है, शीट थ्री पे भी डी कॉलम में सेल है, तो यहाँ से शीट वन से कंट्रोल सी करेंगे कॉपी, और कितनी शीट है सेवन, तो यहाँ पर कंट्रोल वी दो एक ही हो गया और कॉपी करा हमने पेस्ट, दो हो गई है, फिर कॉमा कंट्रोल वी तीन, कंट्रोल वी चार, कंट्रोल वी पाँच, कॉमा कंट्रोल वी छः, कंट्रोल वी सात। ठीक है जी। अब ये फर्स्ट वाली शीट वही रहेगी, सिर्फ शीट नेम हमें चेंज करना है, टू हो जाएगा। ठीक है जी। शीट वन नेम मैंने शीट रखे हुए, आपके जो भी नाम होंगे आप यहाँ पे फिर चेंज कर लीजिएगा। उसके बाद आ जाएगा sheet three, sheet four, sheet five. हमें बार बार हर शीट पे जाके सिलेक्शन बनानी पड़ती, तो ये टाइम सेविंग तरीका है, इस तरह से आप कंबाइन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। वी स्टैक और यूनिक का काम हमारा कंप्लीट हो गया यहाँ पे। अब हमें क्या करना होगा, यहाँ पे वी स्टैक क्लोज और यूनिक क्लोज दोनों ब्रैकेट एंड में क्लोज करेंगे और इंटर। तो ऑल शीट्स का डेटा यहाँ पे हमारे पास मर्ज होकर आ गया। अब यहाँ पर इस फॉर्मूले को जो फर्स्ट सेल में हमने लगाया इसको पूरा करेंगे हम copy, control C copy, sales sheet equal, यहाँ पे हम इसको लगाएंगे लार्ज के साथ, और यहाँ पे मैं कंट्रोल वी करूंगा, पूरा फॉर्मूला पेस्ट, इक्वल शुरू में ही आएगा, ये वाला इक्वल हटा देंगे, बाकी फार्मूला बार में देख लें। यूनिक और वी स्टेक वही है जो मैंने अभी समझाया है आपको। लार्ज फार्मूले में इसको पेस्ट करा हमने, और यहाँ पर जब लार्ज फार्मूला कॉमा लगाएंगे तो ये नंबर रेंज, तो यहाँ पर हमारे पास कॉमा के बाद दोनों ब्रैकेट जहाँ क्लोज हो रहे हैं लार्ज और यूनिक और वी स्टेक, तो कॉमा के बाद यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे टॉप टेन का फर्स्ट, यानी फर्स्ट वैल्यू इस रेंज की हाईएस्ट बताए, ब्रैकेट कर देंगे लार्ज का क्लोज। ये तीनों फॉर्मूले लगेंगे सिर्फ सेल्स निकालने के लिए। तो पहला फॉर्मूला ये कंप्लीट हुआ है हमारा।
एंटर ड्रैग, ये वाली एक्स्ट्रा वैल्यू जो है हटा दें, ये आ गई टॉप टेन। अब इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसको पेस्ट डायरेक्ट कर लिया लास्ट फॉर्मूले के साथ, तो इस कॉलम को मैं क्लियर कर रहा हूँ। ठीक है जी। अब नेक्स्ट हमसे कहा जा रहा है कि इस सेल्स के रिकॉर्ड शीट शीट से आ रहे हैं, तो वो शीट्स के नाम भी दें यहाँ पर हमें। तो हमने क्या करा, एक काम, शीट वन से लेके शीट सेवन तक डेटा शीट्स हैं हमारी। हमने एक शीट में वन लिखा और सेल के एंड पर लेकर आ गए सेवन शीट है, शीट सेवन तक फिल कर लिया और इसको मैंने डिफाइन कर दिया सेल को, यानी हमें डिफाइन करने से इसकी रेंज सेलेक्ट नहीं करनी पड़ेगी यहाँ पे आके। और डिफाइन का तरीका क्या होगा, आपने रेंज सेलेक्ट करी शीट्स की, इसको हम फॉर्मूले में कॉल करेंगे और यहाँ पर हम नेम बॉक्स में आएंगे, कोई भी नाम दे सकते हैं, इसको मैं नाम दे रहा हूँ डबल ए, और नेम बॉक्स में रेंज सिलेक्ट करके फिर ये आपको काम करना है। रेंज लाजमी शीट्स की ऑल सिलेक्ट करेंगे, फिर इस रेंज को डिफाइन करना है अपने नाम से, डेटा के नाम से, शीट्स के नाम से, A B C X Y Z कुछ भी रख सकते हैं। इंटर लाजमी प्रेस करना है, जो भी नाम टाइप करेंगे इंटर। इंटर के बाद अब हमें इधर शीट्स के नाम चाहिए, जिस शीट से ये रिकॉर्ड्स आ रहे हैं सारे, उनका शीट नेम रिटर्न करना है हमें यहाँ पे। इसके लिए हम लगाएंगे इंडेक्स ब्रैकेट ओपन और यहाँ पर हम नाम दे देंगे रेंज जो हमने डिफाइन करी थी ये वाली शीट्स की। ये हो गया एरे की जगह पर। अब हम लगाएंगे यहाँ पर कॉमा मैच। अब मैच क्या करना है, वन कंडीशन को मैच करेंगे कॉमा हाइफिनेशन टेक्स्ट कन्वर्ट करने के लिए, और फिर यहाँ पर हम लगाएंगे काउंट इफ। ठीक है जी, काउंट इफ के साथ रेंज ब्रैकेट ओपन करा हमने यहाँ पे और इसके साथ हम लगा देंगे इनडायरेक्ट। ठीक है जी, count if bracket open indirect bracket open semi colon single quote apostrophe फिर सेमी कॉलन, फिर उसके साथ एंड function और उसके साथ हम सेल सिलेक्ट करेंगे। सेल सिलेक्ट की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने रेंज डिफाइन करी हुई है, तो यहाँ पे भी वही ए वाली रेंज हमें सिलेक्ट करनी है। Again end function inverted comma single quote exclamation sign, और इस दफ़ा हम सिलेक्ट करेंगे अच्छा, ये स्टेप इस तरह भी कर सकते हैं या बाद में चेंज भी कर सकते हैं। बाद में चेंज कर लेंगे तो अभी ये हटा देते हैं। हमें शीट्स की सिलेक्शन बनानी है सेल्स की जाकर हर शीट पे, तो यहाँ पर हम इनडायरेक्ट ब्रैकेट ओपन के बाद शीट वन क्लिक कर रहे हैं और शिफ्ट दबाकर एंड तक शीट सेवन तक सिलेक्ट करेंगे, शीट वन से शीट सेवन, और first cell cell control shift down. ये फॉर्मूला हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अब शीट्स के नेम आ गए। अब शीट्स के नेम क्योंकि हमने ऑलरेडी डिफाइन करे हुए, तो यहाँ से हम इनडायरेक्ट के साथ जो शीट्स के नेम इधर रिकॉर्ड हो रही हैं, हमें सिलेक्शन बनानी थी, इस वजह से स्टेप ने किया है। अब मैं वही स्टेप कर रहा हूँ चेंज करने के लिए, इन्वर्टेड कॉमा एपोस्ट्रोफी, फिर इन्वर्टेड कॉमा और एंड function, और हमारे पास डबल ए, और फिर उसके बाद डिफाइन शीट्स नेम, उसके बाद फिर इन्वर्टेड कॉमा और एपोस्ट्रोफी, और यहाँ पर अगेन एपोस्ट्रोफी आ जाएगा, सॉरी इन्वर्टेड कॉमा आ जाएगा। और इस रेंज को हम ऑल शीट्स की हमने पकड़ी है, यहाँ पर हमें इसको एफ फोर करना है। अगर एफ फोर नहीं हो तो यहाँ पे आप शिफ्ट के साथ भी डॉलर ऐड कर सकते हैं कॉलम वाइज और रो वाइज। ठीक है जी, ये काम करने के बाद यहाँ इन्वर्टेड कॉमा और इसका ब्रैकेट इनडायरेक्ट का कर देंगे हम क्लोज। उसके बाद क्राइटेरिया, क्राइटेरिया में सेल्स का first cell, sales column first cell, तो यहाँ अभी डायरेक्ट क्लिक नहीं होगा क्योंकि मेरा फॉर्मूला आ रहा है इसके ऊपर, तो हेडिंग क्लिक और डाउन एरो से इस सेल के ऊपर आ जाएंगे। ठीक है जी, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज, लुकअप एरे, तो पहले हम यहाँ पे कंडीशन देंगे greater than zero, again bracket close, comma exit match, match का ऑप्शन इधर भी जीरो लगेगा, एग्जिट मैच, और फिर यहाँ पर भी हम मैच और इंडेक्स ब्रैकेट क्लोज करेंगे। ये फॉर्मूला कंप्लीट यहाँ पर लगेगा। जो स्टेप जिस तरह से मैंने बताया इसी तरह से कंप्लीट करने हैं। तो ये शीट अगर फार्मूला हमारा सही है तो रिटर्न शीट नेम करेगा हमें, जो जो सेल्स की वैल्यू जिस शीट से आ रही है इधर मास्टर में, उसका शीट नेम रिटर्न हो जाएगा। एंटर। अब छत्तीस हज़ार आठ सौ हमारे पास शीट वन से आ रहा है डेटा, ये देखें यहाँ पे। अब इनका नाम भी उठाएंगे हम, ठीक है, कंफर्म करने के लिए दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पे। और अब ऑल शीट्स के नेम उठाने के लिए इसको ड्रैग कर लेंगे।
तो कौन सी शीट से कहाँ से डाटा आ रहा है, शीट नंबर नेम के साथ आप रिटर्न कर सकते हैं। तो ये बगैर वीबीए कोड के हमने फॉर्मूलों से यूज़ करके काम किया है। इस तरह की क्लास और फार्मूलों की एक्सप्लेनेशन आपको कहीं नहीं मिलेगी, सिर्फ ShahabIslam यूट्यूब चैनल के अलावा। तो आपको भी रिस्पॉन्स यही करना है, इसी तरह से आपको जिस तरह सीखने को मिलता है और एक्सप्लेन किया जाता है, चीज़ें शेयर की जाती हैं, तो आप लाइक ज़रूर किया करें ज़्यादा से ज़्यादा और वीडियो को शेयर भी कर दिया करें। और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो advance से advance सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और इसको लाजमी शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, सोशल मीडिया और ग्रुप्स के अंदर भी, ताकि उनकी भी स्किल advance से advance हो। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब लास्ट हमारे पास इसमें स्टेप रह गया है, पर्सन नेम भी हमें चाहिए यहाँ पे। तो पर्सन नेम के लिए एस लुकअप सेल्स वैल्यू उठानी है, फर्स्ट सेल के लिए कॉमा कहाँ से उठानी है, तो यहाँ पर हम जा रहे हैं ऑल शीट्स को सिलेक्ट करेंगे शीट वन और फिर टैब शिफ्ट दबा के लास्ट क्लिक, और फिर उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट सेल्स कॉलम में से देखनी है वैल्यू, एफ फोर कर देंगे इसको। नेक्स्ट रिटर्न एरे जो नेम कॉलम है ये सिलेक्ट ऑल एफ फोर। अब यहाँ देख लें मैंने शीट वन से शीट सेवन यानी ऑल शीट्स की सिलेक्शन यहाँ पे बनाई है, ब्रैकेट करेंगे क्लोज और एंटर। अब इसको हमें क्या करना है, यहाँ पर जहाँ शीट्स का आ रही है यहाँ पर वही इनडायरेक्ट लगेगा, और फिर यहाँ से मैं इन्वर्टेड कॉमा एपोस्ट्रोफी फिर इन्वर्टेड कॉमा एंड function, और इसको मैं सिलेक्ट करूँगा शीट नेम और फिर end function inverted comma apostrophe और यहाँ पर फिर inverted comma bracket close. Second जहाँ पर रिटर्न एरे इधर भी सेम यही प्रोसेस होगा, इसी को कॉपी कर लें यहाँ से, इनडायरेक्ट को कंट्रोल सी और यहाँ शीट वन से पहले कंट्रोल वी और ये वाले नेम हटा दूंगा मैं शीट वन से शीट सेवन, और फिर यहाँ पे भी इन्वर्टेड कॉमा और फिर एंड में एक्स लुकअप का ब्रैकेट क्लोज। अच्छा, कॉपी पेस्ट में इन आई नहीं हुआ, सिर्फ एन डायरेक्ट हो गया, तो आई यहाँ से डायरेक्ट लिख लेते हैं, बाकी फार्मूला सही है। इंटर करेंगे, शर्जील नाम आना चाहिए। ठीक है जी, आ गया। शीट वन से छत्तीस हज़ार आठ सौ की सेल्स थी इनकी फर्स्ट, ऑल नाम देखने के लिए ड्रैग करेंगे इसको। ठीक है जी, यहाँ तक यहाँ तक कंप्लीट कर लिया हमने तकरीबन सारा काम। अब हम शीट शीट सिक्स पे जाते हैं। शीट सिक्स से कोई डाटा नहीं आ रहा, तो क्या शीट सिक्स पे कोई अच्छा काम नहीं कर रहा है? हम ये देख लेते हैं जाके। यहाँ पर मिचल आ रहे हैं, इनकी ट्वेंटी वन है। मैं इसको सबसे टॉप कर देता हूँ फोर्टी थाउजेंड। अब अगर हमारा फॉर्मूला सही है तो शीट सिक्स का रिकॉर्ड मिचल नेम के साथ टॉप पे आ जाना चाहिए, क्योंकि सबसे हाईएस्ट सेल मैंने इनकी ऐड कर दिया। इंटर। अब देखें यहाँ पे Automatic आप अपडेट करते रहेंगे रिकॉर्ड तो खुद ब खुद चेंज होती रहेगी वैल्यू। तो जो भी फार्मूला आप यूज़ करेंगे, अप्लाई करेंगे, सेम इसी तरह जिस तरह मैंने एक्सप्लेन किया, समझाया आपको, बिल्कुल ये काम इसी तरह से हो जाएगा। और बाद में अपडेट करते रहेंगे डाटा तो वो यहाँ पर भी आपकी शीट्स में चेंजेस आपको मिलती रहेंगी। ये सोर्स थी हमारी, इसको ज़रूरत नहीं है शो करने की, यहाँ से हाइड करना है हाइड। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और हंड्रेड में से कितने नंबर देंगे इस कमेंट कर लाजमी बताएं अपना। और कोई फीडबैक, कोई सजेशंस के लिए भी लाजमी कमेंट करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इस वीडियो में इतना इस तरह की और advance excel की वीडियो देखना चाहते हैं फार्मूले वगैरह, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।